આશીર્વાદ હોસ્પિટલની યુટ્યુબ ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરવા લાલ બટન દબાવો અને બાજુ પર આવેલા ઘંટડીના બટનને દબાવી નવા વીડિયો વિશેની નોટિફિકેશન મેળવો.
नमस्कार, मैं dr mnhar goswmami पीडियाट्रिशियन एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए विषय के साथ। आज हम बात करने वाले हैं Foreign Body नाक में और कान में। Foreign Body मतलब कुछ ऐसी चीज़ जो बच्चे अक्सर अपने नाक में या कान में डालते रहते हैं और उसको कैसे निकाला जाए। बच्चों में, छोटे बच्चों में ये बहुत ही कॉमन पाया गया है कि बच्चे कुछ ना कुछ चीज़ें, जैसे कोई दाना है, कोई बीज है, कोई प्लास्टिक की चीज़ें हैं, वो अपने नाक में, कान में या तो निगल जाते हैं। और हमारे पास हफ्ते में एक या दो ऐसे पेशेंट अक्सर आते हैं। तो ध्यान रखिए अपने बच्चों का, खास करके ये डेढ़ साल, डेढ़ दो साल से चार से पाँच साल के बीच के बच्चों में ज़्यादा कॉमन पाया गया है। बच्चों में एक क्यूरियोसिटी होती है कोई भी नई चीज़ को खाने की, नाक में डालने की और कान में डालने की। तो ख़ास ध्यान रखिए अपने छोटे बच्चों का, उसको ऐसी छोटी चीज़, दाने, प्लास्टिक की चीज़ें उसको ऐसे खेलने के लिए मत दीजिए जाके, ताकि वो अपने नाक में या कान में डाल सके। तो आज हम देखेंगे अगर कोई बच्चा नाक में कोई चीज़ डाल के आता है तो हम उसको कैसे निकालते हैं। अभी-अभी हमारे पास एक छोटा तीन साल का बच्चा आया है, जिसने अपने राइट नाक, राइट नॉस्ट्रल में नाक में एक बेरी का जो बीज आता है वो खाते खाते डाल दिया है। अभी एक दो घंटे पहले की ये बात है। अगर कई बार ऐसा होता है कि बच्चा नाक में या कान में कुछ चीज़ें डाल देता है तो कई बार हमको मम्मी पापा को पता नहीं चलता है, पर रहते रहते फिर उसमें इन्फ्लामेशन होता है, इन्फेक्शन होता है, पेन होता है, तब जाके पता चलता है कि ये उसने कुछ नाक में या कान में डाला हुआ है। तो कई बार ऐसा भी होता है क्योंकि बच्चे बताते नहीं है कि ऐसा हुआ है, पर हम जब एग्जामिन करते हैं तब जाके हमको पता चलता है। बट इस केस में ऐसा नहीं है, इसमें बच्चों ने डाल दिया है और इसके पापा मम्मी को पता चल गया है कि इसने नाक में कुछ डाला है। जब हमने एग्जामिन किया तो पता चला कि वो बेरी का बीज है और काफ़ी अंदर तक है और हम इसको निकालने की कोशिश करेंगे और कैसे निकालते हैं आपको भी दिखाएंगे। देखिए,
जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बच्चे ने अपने राइट साइड के नाक में बेरी का बीज डाला हुआ है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपको हल्का सा बीज दिखाई दे रहा है। हम उसको अपने इंस्ट्रूमेंट की मदद से वो बीज निकालने की कोशिश करेंगे। ये प्रोसीजर बहुत ही ध्यान से करना होता है। अगर बच्चा ज़्यादा हिला या अगर ठीक से नहीं किया तो बीज ज़्यादा अंदर भी जा सकता है या नाक में ब्लीडिंग भी या इंजरी भी हो सकती है।
तो हमने आसानी से बीज निकाल दिया है, बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है, उसको कोई भी इंजरी नहीं हुआ है या तो ब्लीडिंग नहीं हुआ है। आप जैसे कि देख रहे हैं बीज काफ़ी बड़ा है और आसानी से निकाल दिया है।
तो आपने देखा काफ़ी बड़ा बीज था और हमने कितनी आसानी से बच्चों में का नाक में से निकाल दिया। बट हर बार ये इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं वो इतना कोऑपरेट नहीं करते हैं, वो हिलते रहते हैं, डुलते रहते हैं, उसको पेन नहीं होता है, बट उसकी एंग्जाइटी इतनी होती है कि वो हिलते रहते हैं, हमको आसानी से निकालने नहीं देते हैं। खास करके कान में तो ये और भी ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। बट इस केस में हमने इसको आसानी से निकाल दिया है विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन। इसमें ना तो कोई ब्लीडिंग हुआ है ना तो कोई इंजरी हुआ है। तो ख़ास अपने बच्चों का ध्यान रखिए, कुछ भी ऐसी छोटी चीज़ उसको खेलने के लिए ना दे, या तो उसको समझाए कि ये चीज़ सिर्फ खाने के लिए है या खेलने के लिए है, इसको नाक में, कान में या मुंह में ना डालें। आज के लिए बस इतना ही। इसके बारे में आपके मन में कोई भी सवाल हो या इसके अलावा भी आपके मन में कोई सवाल हो जिसका जवाब आप हमसे जानना चाहते हैं या हमको पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, या तो आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। नीचे आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार।